सवाल ही ने उड़ता बाबा इस इंसान ने खुद को गुरूर से मुकम्मल कर दिया है ना उसमें सीखने की चाह होती है ना जगर ऐसे इंसान को हम कुछ नहीं सिखा सकते बात को समझने की कोशिस करो हाथे में रोशनी ने अली को चुना है इबलिस का खात्मा करने के लिए यही उसका मुकदर है मुकदर फिर तो हम सब की जान खत्रे में है माफ कीजे पर आज हम नहीं होते तो आपका ये अली है अपनी जान गवाब एटता और जो इनसान खुद के जान नहीं बचा सकता है, दुनिया के बचाने निकला है, तो हो गए रिक्वासित. हाते मिसले तो तुम्हें चुना है, अली में जोश है, जुनून है, जजबा है, काबलियत है, कमी है बस सही दिशा की, उसकी चिंगारी को मशाल बना दो, जो इबलिस की दुनिया को जला के राख कर दे, उसे नस्त नाबूत कर दे. माफ के, जे बाबा, हम आपकी हर बात मानते हैं, पर ये बात हमारा मन नहीं मान रहा है, आली में चिंगारी है, जुनून है, ऐसा हमें नहीं लगता है, कि देखे, ये शम्शीर है, इसे तपाया जा सकता है, बहतर बनाया जा सकता है, बत्थर को नहीं है, हम नहीं कर सकते है हातिम भी जो ठान लेता है वही करता है अब मुझे बात करने ही होगी उसकी दोस दाहिरा से लगता है यह लड़की मसीबत में है मुझे इसकी मदद करनी होगी यह बेडिया यह सपर अमला करने वाला है कपराने की ज़रूद नहीं है अब आप बिलकुल महफूज है कर दो दो một के लड़र की बात कर से कि जग गेए बात कि अब में है ठ 앞ेम करते ही वरर का कर दोग सकतरा के है कि तर अमला कर भी कर सकतरा कर दोड़ने हिस्ट थे एफ contrat भी का कितनी मुश्किल से उस बेडिये को यहां लेकर राय थी उसके जहरी ले दाथ हासिल करने के लिए और तुम्हारी वज़े से पहले वाला भाग गया, किसने गहा था तुम्हें बीच में आने? तुम्हार मुलाई ढाला थाभा तुम्हार से ल canoe कोफ दूम्हारा कि लिए का pani वर्शॐक न्य है लैने, वर्द दूम्हार का भाः chewing वहार भाप बाव लेडिकर आड़ कितनी मुम्हार भाप हृ वहार, वहार, भाप बेडिये लगा, किसने ने वहार खम आरद MS-ka? बँड़ी बठाब ilोड़ी बढ़ी इनको प्रेंड़ी बढे़ी जरा जड़ी जरावी जरावी को दिनरों नविग तर्फट्ट वे अरावी न वे थे शोलों जरावी तुम आदमियों को हमेशा सा क्यों लगता है कि हम लड़कियों को तुम्हारी मदद की जरुबत पड़ती है मांगी थी मैंने मदद तुमसे तुम्हारे खंजर की तरह तुम्हारी जुबान भी बहुत तेज है बे खौफ और हाजर जवाब जरूर तुम अली होगे सुना है बहुत तुम्हारे बारे में आज देख भी लिया उमीद नहीं थी मुझे इस दुनिया में भी मेरा कोई तरफदार निकलेगा बैसे आपकी तारीफ अपनी तारीफ मैं अपने मुझे करूँगे तो ये मेरी तोहीन होगी यहां का जर्रा जर्रा जानता है मुझे किसी से भी पूछ लेना ताहिरा ताहिरा यही हूँ अबू भेडियों का शिकार करने गई थी आप खामखाई परिशान होते तो मिला शिकार? शिकार भी मिला और शिकारी थी आप वो सब छोड़ी आप के बताया पुझे खोच क्यो रहते तुम्हें अली के बारे में हातिम से बात करनी होगी शेहजादे साथ हो दुनिया को तो फटह करी चुके हो अब कौन से नए सपर पर निकले हो नीचे आओ बिलिए बताओ कि जिस काम के लिए भेजा था वो काम पूरा हुआ यह नहीं खुदी आके देख लो तेरे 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 माल करना कहा है मानना पड़ी है हमारी उमिदों पे हमेशा खरी उतर्थे हो तो आखिर दोस किसके है तैसे एक बात बताओ कि तुम इसका करने क्या बाले हो जब देख सकते हो तो सुनना क्यों झाल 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 यह हुई ना बात पेश है बेडियों के जहरी ले दातों से बना एक जान ले वा या कमाल है हातिम अपने तजवर्बे से तुम तो तिनक्यों को भी तलवार में बदल देते हो इसलिए तो अब्बू ने तुम्हें चुना है अली के हुनर और जजबे को उसके मुकाम तक पहचाने के लिए बाबा बेरोज ने बेजा है पसड़ियल गोडी के सफारिश करने के लिए नहीं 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 हो सकता ताहिरा हम उस मगरूर इंसान को कुछ नहीं सिखा सकते हैं बात कहते हैं हातिम पर अली में कमी ही क्या है दिखता अच्छा है लड़ता अच्छा है मुझे नहीं बहुत पसंद है कि हमें नीपता हूव कैसा देखता है और जो भी उसमें वो bात नहीं है है तुमें इतना अच्छा लगता है तो तुम यहान क्या करें उसके पास जाओ ना जा हातिम! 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 मैं तो मजाग कर रही थी हातिम, अली का सफर तो अभी शुरू ही हुआ है पर तुमने तो साथ و दुनियाओं को फटे किया है काइनात के सबसे मुश्किल साथ सवालों के जवाब खोज ली है तुमने और अली को तो अभी खुदी को खोजना बागी है तब भी अम्मी ने इबलेस के खात में के लिए अली को चुना हमें नहीं क्यों? क्या लगता है अब अम्मी को हम पर भरोसा नहीं रहा हातिम ऐसी बात बिलकुल नहीं है तुम पर यकीन है इसलिए तो अली को यहां बेजा है तुम्हारे पास और अली में काबिलियत है और उसे कामियाब बनाने का जिम्मा रोशनी खाला ने तुम्हें दिया और जैसे तुम्हें इस हतियार को तराशा है ना बिल्कुल ऐसे तुम्हें अली को तराशना है। उसे इल्म की आग में तपा के एक नयाब हतियार बनाना है। एक ऐसा हतियार जिससे इपलिस का खात्मा हो सके। चलो उसकी बेवकूफी को उसके इस बत्तमीजे को नजर अंदास कर देते हैं, पूरी दुनिया तुम्हारी और उमीद से देख रहे हैं। और दुनिया को बचाने का यही एक रास्ता है। पूरी दुनिया को बचाने का यही एक रास्ता है। पूरी दुनिया तुम्हारी और उमीद से देख रहे हैं। पर दुनिया को बचाने का यही एक रास्ता है तुम्हें और अली को एक होना होगा पर हातिम और अली के तरीके बहुत ही अलग है ताहिर है मानती हूँ कि तुम्हारे तरीके जुदा हैं पर मकसद तो एक ही है ना हातिम सोचो, तुम्हारा तजुर्बा और अली की ताकत एक हो जाएंगे तो इबलिस का खात्मा तै है और अगर रोश्नी खाला ने अली को चुना है तो उनने उसमें कुछ तो देखा होगा ना तुम्हारी अम्मी ने तुम पर यकीन करके उसे तुम्हारे पास भेज़ा है देखना भी है कि क्या तुम्हें अपनी अम्मी पर यकीन है अगर अम्मी की यही मिर्जी है तो हम यही करेंगे इस अडियल ढोड़े पर दाव लगाने के लिए हम तहीर है वैसे भी तुम पर लगा हम कसने का मौकर अपने हांच से कैसे जाने दे सकते है तुम्हें भी मैंने पानी नहीं पिलाया तुम्हेरा नाम अली बाबा नहीं रही साथे कुछ का शुक्रिया शुक्रिया दा कर रहा था मने बहुत खूब खुले दिल से और खुले जुबान से क्यों नहीं कहते है शुक्रिया बड़बोले शैजादे वाह ताहिरा बेटा तुम्हें हातिम को मना ही लिया शुक्रिया दोस्ति पर हमारी एक शर्त है अब ये मत कहना कि मुझे तुम्हारी तारीफों के कसीदे पढ़ने पढ़ेंगे नहीं नहीं एक बार हमें जान लोगे तो खुद ही तारीफ करोगे शर्त ये है कि हमारे किसी भी इंतहा में तुम नाकामियाब नहीं हो सकते और अगर हो गए तो तुम तुम्हारी रास्ते हम हमारी रास्ते हैं अन्जूर है क्योंकि ऐसा कोई भी इंतहान नहीं है जिसे अली पार ना कर सके हातिम का तजर्बा और अली की ताकत मिलकर खात्मा करेंगे इवलिस का रोष्णी तुम अपने बेटे को कही पर भी चुपा लो मगर आज वो मेरे नूरी निगा से नहीं बच पाएगा जिसकी मुठी में पूरी काइनात हो उससे बचकर कहां तक भागोगे भांजे तुम्हारे सीने में दो दिल धड़क रहे हैं और उनमें से एक मेरी अमानत है और मुझे मेरी अमानत वापस चाहिए लाटाओ मेरी अमानत अली कर दोखब। कित पुर काटा कहते हैं, इस सुबह का कुवाब सच होता है, इस कुवाब का भी कोई ना कोई मतलब ज़रूर होगा, हाँ, है गुलाब, इब लिए सच मुझे पाली के बास ना पहुच चाएंगा, मेरे आका, यही वो जगा है, जहाँ पिछली बार मेरी और अली की जंग हुई थी, और वो लड़का उसे बचा कर ले गया था, पर मेरे आका, हम यहाँ वापस क्यों आए, भागने वाले अपने पीछे कोई न कोई सुराग सरूर छोड़ जाते हैं, जाओ और जाकर ढूंडो किसी दूसरी दुनिया का एक सर्रा भी तुमें मिले, तो मुझे फारं खबर ख़रो आखेर अली की मदद करने वाला, वो दूसरा शक्स कौन था? अम्मी इबलिस की गिरफ्त में है, तो ये जो भी है तुम्हारी तालीम इसे जल्दी ख़तम नहीं कर सकते है, जल्दी का काम शैतान का होता है, अली तालीम तो सबर से ही हासल की जाती है अम्मी की जान खत्रे में है, और तुम ऐसे नासुक वक्त में मेरे सबर का इंतिहान ले रहे हो हम सुमझते हैं, हमारी भी अम्मी है बस तुम ये सिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि जंग में जजबातों पर काबू रखना सीखना चाहिए बहुत महेंगा साबित होता है अगर तुम सच में अम्मी को अपना मानते हैं, तो ऐसी पक्वास नहीं करते हैं और एक बात जान लो, इस वक्त अम्मी को बजाने से बढ़कर मेरे लिए और कोई जंग नहीं है पर ये बात तुम्हारा बेज़बाती दिमाग कभी नहीं समझ सकता बस शिशली कि तुम्हारा अम्मी से खून का रिष्टा है हमारे ज़बात, हमारे रिष्टे को इस तरीके से जलील नहीं कर सकते तुम्हाली हमें किसी को ये साबित करने की जुरुत नहीं कि हम उनसे कितना प्यार करते हैं तुम्हें तो बिल्कुल नहीं अब आद मैं वो बस हम अच्छे से समझते हैं तुम क्या केला चाहते थे तुम अम्मी के पैदाईश हो इसलिए तुमारा दर्द दर्द है तुमारी तकलीफ तकलीफ है तुमारा प्यार प्यार है तुमारा अम्मी से रिष्टा सच्चा है हमारा रिष्टा तो कुछ तो कुछ है यह नहीं है, ना? सब जोटा है इसा नहीं है, अले जा खावर लाएखो? मेरे आका, यह मिट्टी, यह इस दुनिया की नहीं लगती पापा, आपने अपने बेटे को बचाने की लाख कोशिश की लेकिन भागते भागते वो अपने पीछे यह सुरा छोड़ गया और आप यह मिट्टी मुझे आपके बेठे अली तक लेकर जाएगी और आप की जाए़ आपके लेकरी से चिरूव है वो